हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः नए वीडियो पर स्वागत है। और क्लास इलेवन फिजिक्स में आपका सेट सी है, इसके बाद सेट बी बचेगा, कुछ देर से उसका भी आंसर आ जाएगा। यहाँ पर आप ऑब्जेक्टिव का आंसर देख लेना बच्चों। पहला जो प्रश्न है यहाँ पर आप देखिए फटाफट कि यात्री आधी दूरी we one वेग से चलता है और फिर we to वेग से, तो औसत चाल हो जाएगा two V one V two upon V one plus V two, ठीक। इसके बाद यदि किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है तो उसका उड्डयन काल ये आपका second number two U upon G हो जाता है। इसके बाद इसका आपको लंबा क्वेश्चन है बच्चों, तीस जूल होगा, आंसर मैं बता दे रहा हूँ। और किसी पिंड का जो गतिज ऊर्जा और संवेग में संबंध होता है ई के बराबर होता है P square upon two M, तो जहां पे दिख जाए वही है के या ई के आपका हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे असत्य कौन सा है ये बताना है, तो यहाँ पर असत्य आपको बताना है, तो ये आपका सी नंबर जो है वो असत्य है, बाकी सबके सब सत्य हैं, ठीक है। जो आपका सी क्या है असत्य है, क्योंकि यहाँ पे आई अल्फा नहीं होना चाहिए। अगला नंबर बच्चों, जब पलायन वेग होता है तो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, मतलब m का पावर जीरो होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगला है, इसको 108 किलोमीटर घंटा है मीटर पर सेकंड, मतलब छोटे में बदलना है, तो जब छोटे में बदलना होता है तो पाँच बटे अठारह का गुणा कर दो, तो अठारह छक्का एक सौ आठ और छप्पन तीस, इसका आंसर आ जाएगा तीस, ठीक है। इसके बाद मापांक, मापांक इसका दस आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि छह छह छत्तीस, आठ अठाईस चौसठ, दोनों जोड़ो दो सौ, सौ का वर्गमूल दस। बल का आवेग संवेग परिवर्तन के बराबर होता है। किसी रोलर को खींचने के अपेक्षा ढकेलना कठिन होता है। देखो भाई, रोलर को खींचना आसान है, ढकेलना कठिन है, ढकेलना कठिन है। क्या पूछा है? खींचने की अपेक्षा ढकेलना कठिन होता है। अब बोलोगे सर आसान लिखा है बुक में, ऐसा क्वेश्चन घुमाया रहता है। किसी रोलर को ढकेलने के अपेक्षा खींचना आसान होता है, तो क्वेश्चन घुमा दिया इसलिए यहाँ पर कठिन होगा। यहाँ पर किसी कार्नो इंजन को 100 डिग्री सेल्सियस 0 डिग्री सेल्सियस के मध्य कार्य कराया जाता है तो उसकी दक्षता 26.8% होती है। ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ता है। अगला है किस प्रसार प्रक्रम में शीतलन होता है, तो स्थिरोष्म, स्थिरोष्म प्रसार प्रक्रम में यहाँ पर आपका हो जाएगा आंसर। अगला बच्चों बोल्ट्जमैन नियतांक का मान, तो इसका हो जाएगा पहले का ई नंबर, ठीक है। स्टीफेन का जो मान होता है इसका हो जाएगा ये सी नंबर। इसके बाद बच्चों गुरुत्वाकर्षण नियतांक इसका है छह दशमलव छह सात। पृथ्वी का पलायन वेग ये हो जाएगा ग्यारह दशमलव दो। कक्षीय वेग होता है सात दशमलव नौ। अब दो ही बचे हैं, एक तो आपका डी नंबर एच नंबर, तो पॉइज में ये, ये नंबर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलें, ठीक, अगला प्रश्न देखिए, एक वाक्य में उत्तर, एक दोलन के आवर्तकाल का मतलब सेकंड दोलन है, उसका आवर्तकाल कितना होता है? तो सेकंड दोलन का होता है दो सेकंड। यदि पिंड स्प्रिंग्स से जुड़ा है तो दोलन का सूत्र टी दोलन के आवर्तकाल, दोलन काल ना आवर्तकाल वही है, two pi under root M upon K, under root M upon K हो जाएगा। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न देखते हैं। यहां पर देखिए, किसी तरंग के लिए पथांतर कलांतर में संबंध, तो लिख लेना आप लोग, लिख लेना कलांतर बराबर टू पाई अपान लेमडा गुणे पथांतर, ठीक है, यानी del phi equal to pi upon lambda into del x, ठीक। चलें आगे प्रश्न पर, समान लंबाई की स्टील की मोटी छड़ एवं स्टील की पतले तार में किसकी प्रत्यास्था समान होगी? समान क्यों होगी? क्योंकि दोनों एक ही पदार्थ के बने हैं। यहाँ पर बीटा अपान लेमडा बराबर हो जाएगा two upon three, two upon three. चलिए इसके बाद बच्चों सत्य असत्य में यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे दो सत्य हैं, बाकी ये तीन असत्य हैं, ठीक। आप पढ़ते रहना, इसका जो पीडीएफ है मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिलेगा, जैसे आप टेलीग्राम में ज्वाइन कर लेंगे तो टेलीग्राम में मैं शेयर कर देता हूं, तो आप लोग वहां पे जा कर के ज्वाइन कर लें और टेलीग्राम में पेपर देख सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, आगे का जिसको क्वेश्चन देखना है तो देख सकते हो भाई साहब। ऊर्जा समविभाजन नियम, गैस के अणुगत सिद्धांत के आधार पर दाब सूत्र, तो ये सारे क्वेश्चन बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद मैं इसका पेपर भेज दूंगा, आप टेंशन मत लेना, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम।